तो ये है हमारा पोको का F4 device और इसके लिए आ चुका है हाइपर आर्ट का एक नया अपडेट जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग सकता है। और इसे डाले हुए हो चुके हैं एक दो दिनों से ऊपर और रोम Realme में काफ़ी सही तरीके से परफॉर्म करता हुआ नज़र आया है। बट देखना ये है कि ये आपको कितना ज़्यादा अट्रैक्ट कर पाता है। अगर आपको ये अच्छा लगता है तो यार लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर देना। I will try कि मैं आपको वीडियो टाइम टू टाइम देता रहूँ, बट अब पहले की तरह मैं श्योरिटी नहीं दे सकता, लेकिन हाँ I hope कि आप समझोगे इस बात को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे एक बेसिक सा इन्फॉर्मेशन जो कि आप रेगुलर व्यूअर हो तो सोचोगे भाई रोज़ का रोज़ एक ही बात बोल रहा है, वो ये कि मैं स्टॉक मार्केट में कुछ टाइम से काम कर रहा हूँ, मुझे अच्छा प्रॉफिट हुआ है और मैं चाहता हूँ कि आप भी प्रॉफिट गेन करो। अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, कोई फोर्सफुली नहीं है, कोई स्पॉन्सर्स नहीं है, बस जो बेनिफिट मुझे मिल रहा है मैं सोच रहा हूँ कि आपको भी बेनिफिट मिल जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो मर्जी आपकी। और अगर आप रियली में करना चाहते हो ये काम तभी इस चैनल को ज्वाइन करना। बस यहाँ पे जो नंबर है ना उसे बढ़ाने की कोशिश ना करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि नंबर से बढ़ा के कुछ होने जाना नहीं है। आप प्रॉफिट लेना चाहते हो तो इस चैनल पे आओ, नहीं लेना चाहते मत आओ, ठीक है। जब भी कोई शेयर का प्राइस अपने बाई प्राइस पे पहुंच जाएगा तो मैं बता दूंगा कि भाई बाई कर लो, सेल पे जाएगा तो मैं बता दूंगा सेल कर लो, आपको प्रॉफिट मिल जाएगा। लेकिन हाँ, इंट्रा डे वगैरह ऑप्शन ट्रेडिंग वगैरह मत करना, सिर्फ ये लॉन्ग टाइम के लिए, यानी लॉन्ग टाइम यानी दो साल चार साल नहीं, मुश्किल से दस दिन पंद्रह दिन या एक महीना या दो महीना जा सकता है, इससे ज़्यादा नहीं, आपको प्रॉफिट मिलेगा। लेकिन हाँ, पेशेंस रखना पड़ेगा और जो मैं कहूँगा वही करोगे तो अपनी मर्जी चलाओगे तो लॉस भी हो सकता है, क्योंकि आप महंगे में खरीद लोगे और सस्ते में बेचोगे तो लॉस होगा, अदरवाइज लॉस होने के चांसेस जीरो परसेंट है अगर मैं जो कहूँगा उस तरीके से फॉलो करते रहोगे तो, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। अब ज्वाइन करना है नहीं करना है मत करो, मर्जी आपकी। मेरा काम था बताना, मेरा काम था कि मुझे प्रॉफिट मिला तो मैं आपके साथ भी शेयर करूँ ताकि आप भी ले सको, उसके बाद आप अपना देख लेना, ठीक है। तो भाई यहाँ पे मैं आ गया हूँ वापस अपने मेन पॉइंट के ऊपर। कुछ लोग कहें भाई बड़े रूडली तूने बोला यार, तो भाई रूडली नहीं, बस इन्फॉर्मेशन देना चाहा, क्योंकि हर किसी का माइंडसेट अलग रहता है। कुछ आके प्रवचन देके जाएंगे ऐसा है तो वैसा है, तो मैं तो तेरे से ज़्यादा ज्ञान हूँ। हाँ भाई आप हो गए ज्ञानी, बट मुझे जितना नॉलेज है मैं शेयर कर रहा हूँ, ठीक है, मर्जी आपकी है। तो इसलिए रूड वाली बातें मत करो, ज़्यादा बेटर है। मुझे मिला, मैं आपके साथ शेयर किया, आप करना नहीं करना आपकी मर्जी। आते हैं पॉइंट पे। तो ये जो हमारा है वो है one point zero point eight China base hyper art, जहाँ पे स्टोरेज साइज आपको थर्टीन पॉइंट सेवन जीरो देखने को मिल जाता है। लुक थोड़ा डिफरेंट सा है, हल्का फुल्का चेंज यहाँ पे किया गया है। इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है Android 14, जहाँ पे एट मंथ का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच है, जो कि न्यूली चाइना के मॉडिफाइड वर्जन को यहाँ पे यूज में लाया गया है। बाकी एनिमेशंस वगैरह सिंपल से स्मूथ है चाइना वाले, जो कि सही है। और जब भी टॉप पे जाते हैं बॉटम पे आता है तो खट खट हैप्टिक देता है, अच्छा लगा। यहाँ पे नेप बार मोनेट वाला है, क्लॉक के यूआई को आप चेंज कर सकते हो। कंट्रोल सेंटर में भी थोड़ी बहुत चेंजिंग आपको दिखाई दे रहे होंगे, जो कि आप बदल सकते हो। उसके बाद नीचे की ओर आते हैं तो आपको मिलता है एडिशनल सेटिंग, जहाँ पे अगर लैंग्वेज इनपुट की हम बात करते हैं तो आपको यहाँ पे मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट मिल जाता है, आप इसे यूज कर पाओगे। Floating window, side bar, memory extension, ये सारी चीज़ आपको मिलते ही मिलते हैं।
यहाँ पे बैटरी के अंदर सारे फीचर्स मिल जाते हैं जो कि ऑफिशियली Hyper OS जो कि हमारे Poco F4 के लिए आया है उसमें ये चीज़ें देखने को नहीं मिलती। स्क्रीन ऑन टाइम भी ऐड किया गया है, फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपका प्रॉपर वर्किंग रहता है। डिस्प्ले के अंदर डार्क मोड आपका वर्किंग रहता है, स्मूथ ट्रांजिशन आपको मिल जाता है, एडवांस टेक्सचर मिलता है, एंटी फ्लिकर मिल जाता है और साथ ही साथ यहाँ पे वन से लेकर वन ट्वेंटी तक के ऑप्शन भी मिलते हैं। यानी सारे यूजफुल और हेल्पफुल फीचर्स यहाँ पे आपको मिल जाते हैं जो कि आपके काम आने वाले हैं, तो ये अच्छी बात है। इसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है होम लॉन्चर, जहाँ पे minus one screen, swipe up, old widget वाले एंड्रॉयड रख सकते हो, यानी एंड्रॉयड विजेट प्रोवाइडर लुक वाला आप रख सकते हो। उल्टा पुल्टा कई बार बोल देता हूँ, है ना। यहाँ पे ब्लर सर्च बार आपको मिल जाता है, जेमिनाई आइकन आपको मिल जाता है, डबल टैप के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। इसके बाद यहाँ पे प्रीवियस ऐप पे स्विच करने का ऑप्शन मिल जाता है, गूगल असिस्टेंट के भी ऑप्शन आपको मिलेंगे और फाइनली यहाँ पे रिबूट लॉन्चर, साथ साथ आईफोन वाला लुक, टैब को छोटा बड़ा, मेमोरी एक्सटेंशन वगैरह और बाकी ऑप्शन वगैरह भी आपको यहाँ पे मिलते हैं। और मेमोरी स्टेटस है ना कि एक्सटेंशन, एक्सटेंशन तो अलग है, ठीक है। तो बोला ना कि कई बार इधर का उधर, यानी गलती से यहाँ का वहाँ निकल जाता हूँ। और हाँ, इसका जो आईफोन वाला स्टाइल है ना, ये काफ़ी स्मूथ काम करता है, तो अच्छा लगा मुझे। इसके बाद बैक आते हैं तो नोटिफिकेशन के अंदर ज़्यादा चेंज नहीं करा गया है, डिफ़ॉल्ट वाले चीज़ें ही रखी गई है, तो ये भी मैं कहूँगा ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमारा लॉक स्क्रीन काफ़ी सिंपल हो चुका है। वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन के अंदर एओडी के अंदर आपको टाइमिंग अनलॉक मिलता है, तो आप जितना चाहो उतना रख सकते हो। वॉलपेपर कुछ नए कैटेगरी यहाँ पे ऐड आपको दिखाई देते हैं, जो कि आप यहाँ पे इनका यूज कर सकते हो, या फिर आप अपने हिसाब से जो भी चाहिए वो आप यहाँ पे रख सकते हो। तो ये भी अच्छे तरीके से काम करते हुए नज़र आते हैं। अरे वॉलपेपर है, काम क्या करेंगे, बस अच्छा लुक देंगे, है ना, तो अपनी अपनी पसंद होती है। इसके बाद यहाँ पे आता है इसका खुद का मोड वर्जन, जहाँ पे हमारे ऑनर है जिन्होंने इन्हें मॉडिफाइड किया, उनका नेम वगैरह आपको मिल जाता है। तो वो हिडन सेटिंग को यहाँ पे सामने रखा गया है, जैसे कि नोटिफिकेशन बबल्स वगैरह, थीम सर्वर चेंज करने के ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई देते हैं, जो कि यहाँ पे है, तो आप अपना रीजन चेंज कर सकते हो। आईओएस स्टाइल का जो आईओएस स्टेटस बार वगैरह के अंदर थीम सेशन दे दिया गया है, यानी थीम में जाके आप अपना जैसा चाहो वैसा रख सकते हो। मिसलेनियस के अंदर आपको हायर एपीएस गेम के लिए, वाइब्रेट फॉर अनलॉकिंग के लिए, यहाँ पे आपका अबाउट के अंदर क्या दिखाई देना चाहिए डिवाइस नेम वो आपको मिल जाता है। Switch to MIUI device space वगैरह का ऑप्शन मिल जाएगा। डिस्प्ले के अंदर आपको जो मैक्स एफपीएस सारे ऐप्स के अंदर आएगा, यानी आपको टच रिस्पॉन्स थोड़ा बेटर मिलेगा। उसके बाद नोटिफिकेशन एंड सेट्स के अंदर यहाँ पे थोड़े बहुत नोटिफिकेशन स्टाइल वगैरह देखने को मिल जाता है। यहाँ पे डायनेमिक लाइक आप इनेबल कर सकते हो अपने आईफोन का लुक, जो कि आप देख पा रहे हो ना इस तरीके से। और ये हमारा वॉल्यूम बार वगैरह है। उसके लिए यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा प्रोसेस वगैरह का ऑप्शन मिल जाता है, मीडिया नोटिफिकेशन वगैरह का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है कंट्रोल, जहाँ पे दो बिग टाइल्स में क्या रखना है, फ्लैश लाइट, ब्लूटूथ, हॉटस्पॉट और नन। तो इतने ही ऑप्शन दिए गए हैं, ज़्यादा यहाँ पे नहीं दिया गया। तो आप देखो यहाँ पे ऑप्शन हट चुका है, थोड़ा डिफॉल्ट जैसा आप दिखाई दे रहा है, तो ये बदल सकते हो। उसके बाद स्टेटस बार के अंदर हम इन करते हैं तो अप्लाई चेंज कलर, डिसेबल और बाकी यहाँ पे एच डी को वोल्टी में चेंज करना, यहाँ पे आपका जो नॉच शेप वगैरह चेंज करना, ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। मोबाइल, वीपीएन वगैरह स्टेटस बार के आइकन में है।
उसके बाद यहाँ पे क्लॉक टाइम फॉर्मेट का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है क्लॉक स्टाइल अलग अलग दिए गए हैं, जिनमें से एक मैं यूज कर रहा हूँ, तो जो भी आपको चाहिए वो आप यहाँ पे रख सकते हो। पैडिंग को भी आप कंट्रोल कर सकते हो। और यहाँ पे आप देखो कि जो हमारा कैमरा का कट है ना, वो अब हार्ट के रूप में चेंज हो चुका है। तो अलग अलग ऑप्शन दिए गए हैं, तो जो भी आपको कैमरा कट में बदलाव लाना है वो आप ला सकते हो। काफ़ी सही लगा, पैडिंग का कंट्रोल भी काफ़ी अच्छा दे दिया गया है। और ये हमारा जो कि हार्ट वाला था, अगर मैं इसे आईफोन प्रो मैक्स की तरह कर दूँ तो कैसा होगा देखते हैं। तो उसके लिए एक बार रीस्टार्ट करना पड़ेगा हमारे लॉन्चर को, तो ये अप्लाई सेटिंग कर देते हैं और ये हमारा जस्ट होगा और एक बड़ा सा नॉच दिखने लग जाएगा। तो ये देखो भाई हमारा आ गया आईफोन प्रो मैक्स वाला लुक। तो इस तरीके से यहाँ से आप अपने चीज़ों को बदल सकते हो। आप कैट का भी लुक यहाँ पे रख सकते हो और एक बार आपने अप्लाई लॉन्चर कर देना है, जिससे आपका लॉन्चर नहीं यार सिस्टम ई वाई, उसके बाद ये आपका ई वाई है जो होगा अप्लाई, और आपको अब यहाँ पे लुक देखने को मिलेगा कैट वाला। तो इस तरीके से ये चीज़ें आप बदल सकते हो, काफ़ी अच्छा ऑप्शन मिल जाता है। अब बाकी हम आ जाते हैं कहाँ पे, तो ये सब टोटल सेटिंग थे परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने वेदर का आइकन चेंज कर रखा है क्योंकि यहाँ पे सुपर आइकन आपका वर्किंग है। अब बात करें हमारे विजेट सपोर्ट की, तो हमारा विजेट सपोर्ट भी आपको मिल जाता है। तो जैसा चाहिए वैसा आप विजेट्स यहाँ पे जो लगा सकते हो। और रही बात क्या ये पेड है या फ्री है, तो किसी एक विजेट्स को हम ओपन कर लेते हैं। इंटरनेट I think slow लग रहा है मुझे, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो कि टैब हमारा ओपन नहीं हो रहा है ढंग से। तो बस देखना है कि फ्री है क्या। तो यहाँ पे भाई आपका डाउनलोडेड रहता है, बस इस पर टैप कर देना है, ये आपके होम पे अप्लाई हो जाएगा और डाउनलोड का आइकन ये हट जाएगा थोड़ी देर में। बस मेरा नेट अभी फ़िलहाल स्लो हो हुआ है जिस वजह से नहीं हट रहा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे इसका बेनिफिट ले सकते हो। देखो डाउनलोडिंग का आइकन आ चुका है और ये डाउनलोड भी हो चुका और ये लाइव तरीके से काम भी कर रहा है, है ना। तो विजेट्स भी आपको मिल जाता है। अब रही बात कैमरा, तो यहाँ पे HyperOS का लेटेस्ट वाला कैमरा दिया गया है। वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो 4K का 60 FPS भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि अच्छी बात है। अब रही बात टेस्ट रिजल्ट हमारा, तो ये है फर्स्ट टाइम का अंटूटू स्कोर जो कि ओवरऑल ठीक है बट और बेटर होना चाहिए। गीकबेंच Poco F4 में हमेशा लफड़ा रहता है गीकबेंच का, और पोको एफ फाइव में सी पी यू टोटल का। I don't know भाई क्या क्या नौटंकी चलती रहती है इनकी। उसका 73 से आता है डायरेक्ट 69, तो 4% का बैटरी ड्रॉप गया है नाइन थर्टी टू मिनट में। सी पी यू टोटल काफ़ी बेहतरीन आया है जो कि 3,17,000 मैक्स और मिनिमम 2,66,000 है और मुझे अच्छा लगा। कैमरा हमारा काम कर रहा है, नो इशूज, फोटो स्टोरेज आपको अनलॉक मिल जाता है, एल वन का सपोर्ट भी आपको मिल जाता है, अबाउट सेशन का लुक अच्छा है, डिवाइस सर्टिफाइड मिल जाता है, बैंकिंग ऐप यूज कर पाओगे। गीकबेंच के अंदर सिंगल के अंदर इंप्रूवमेंट आता है बट मल्टी के अंदर थोड़ा और आना चाहिए जो कि नहीं है। और साथ ही साथ यहाँ पे आपका जो अन टू टू है वो भी इंप्रूव हो जाता है वन डे के बाद, यूजेज के बाद। और बैटरी ड्रॉप की बात करें अनदर डे का, तो वह है 34 के बाद मॉर्निंग में आता है 29। तो यहाँ पे फिर से फोर फाइव फाइव परसेंट का बैटरी ड्रॉप गया जो कि थोड़ा सा ज़्यादा लगा मुझे कि कम होना चाहिए था। बाकी फिर से मैंने अन टू टू रन किया तो ओवरऑल ठीक है बट और बेटर हो सकता है। और सी पी टोटल फिर से रन किया तो सेम रिजल्ट आया जैसा कि पहली बार आया था, तो इसमें कोई बदलाव देखने को हमें नहीं मिलता। और गीकबेंच में Realme में फाइनली और इम्प्रूवमेंट दिखाई देता है कुछ दिनों के यूजेज के बाद। तो इस बार सिंगल और मल्टी दोनों काफ़ी अच्छे हैं, जो कि फर्स्ट डे काफ़ी बेकार था। तो ये टोटल चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिलता है इस रोम की तरफ से, और I hope कि ये रोम आपको अच्छा लगा होगा। आप इसे डालना चाहते हो या डाल सकते हो, क्योंकि परफॉर्मेंस भी सही है, स्मूथनेस भी सही है और फीचर्स भी ओवरऑल काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। तो वही मर्जी आपकी है, डालना है या नहीं डालना। लिंक वगैरह आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। इसे आप चाहो तो टी डब्ल्यू से फ्लैश एंड फॉर्मेट कर सकते हो, या फिर आप इसे पीसी से भी फ्लैश कर सकते हो, क्योंकि इसका रोम आई थिंक Hybrid वाला है, ठीक है। सो बस इतना ही, बाय बाय।